नमस्कार आप देख रहे हैं देशवा नियूज और मैं हूँ आपके साथ हरशिता प्रताप सिंग सिक्षा विभाग के अपर मुखिस सचेव्ज केके पाठक ने जब से सिक्षा विभाग की कमान संभाली है तब से वे बिहार के सरकारी स्कूलों की दशा और दिशा बदलने के लिए आए दिन नए नए निर्देश देते ही रहते हैं वो सिक्षक और प्रिंसिपल की क्लास लगाने में भी नहीं हिचके चाते बीते दिनों प्रिंसिपल के लिए भी आदेश आ गया था कि पूरे दिन स्कूल में क्या पढ़ाई हुई कैसे पढ़ाई हुई और स्कूल चलाने में क्या दिक्कते आ रही हैं इसको लेकर हर शाम को उन्हें एक रिपोर्ट देनी होगी केके पाठक ने सिक्षकों की भी क्लास लगाई थी सिक्षकों के लिए तो जो कुड़सी क्लासरूम में रहती है वो तक हटवा दिया था ताकि जो सिक्षक पढ़ाने की जगह कुड़सी पे बैठकर फोन चलाते थे और टाइम पास करते थे वो ऐसा ना कर सके केके पाठक जब भी निरिक्षन पर स्कूलों में जाते थे और देखते थे कोई सिक्षक अपना काम ठीक से नहीं कर रहा है या क्लासरूम से गायब है उस पर नकेल कसते थे सिक्षकों के वेतन काट लिए जाते हैं और सिक्षक सस्पेंड तक हो गए अपना काम ठीक से ना करने की वज़स से अब एक बार फिर से केके पाठक ने नया निर्देश दिया है जिससे अब सिक्षकों को भी होमवर्क करके आना पड़ेगा जी हाँ अब केवल होमवर्क स्टूडेंट्स के लिए नहीं बलकी सिक्षक के लिए भी होंगे और अगर वो अपना होमवर्क ठीक से करके नहीं आएंगे तो उन पर एक बार फिर से कारवाई हो सकती है अब हम आपको बताते हैं कि केके पाठक का ये नया निर्देश क्या है दरसल केके पाठक ने कहा है कि अगर कोई भी सिक्षक क्लास्रूम में पढ़ाने जा रहा है और वो जो भी चैप्टर पढ़ाने वाला है तो उसके लिए उन्हें एक अधेन सामगरी तयार करनी होगी और ये अधेन सामगरी उन्हें पहले प्रिंसिपल को दिखाना होगा उसके बाद ही वो क्लास्रूम ले सकते है। जो भी सिक्षक principal को अधैन सामग्री नहीं दिखाएगा उसके बारे में नहीं बताएगा तो ये माना जाएगा कि सिक्षक ने class लिया ही नहीं कक्षा में पढ़ाया ही नहीं इसके बाद सिक्षकों को कारवाई के लिए तैयार रहना पढ़ेगा ये निर्देश है कक्षा 3 से लेकर 12 वी तक के सिक्षकों के लिए जो सिक्षक 3 से 5 वी कक्षा तक पढ़ाते हैं उन्हें 2 पेज का जो सिक्षक कक्षा 6 से लेकर 8 वी तक पढ़ाते हैं उन्हें 4 पेज का और जो सिक्षक कक्षा 9 से लेकर 12 वी तक पढ़ाते हैं उन्हें 6 नहीं और उसके बाद उन पर कारवाई की नकेल कसी जाएगी इतना ही नहीं अब छात्रों को भी लेकर कुछ सक्ती बढ़ती जारी है जी हां अब छात्रों के लगबग 50% उपस्तिती के लिए भी कड़ाई की जारी है ये निर्देश दिया गया है कि प्रिंसिपल और सिक्षक कि ये देखें कि क्लास्रूम में बच्चों की उपस्तिती कम से कम 50% होनी चाहिए जिसको लेकर प्रिंसिपल और टीचर को खुद इस चीज़ पर ध्यान देना पड़ेगा अगर क्लास्रूम में बच्चों की कमी रहती है तो सिक्षक खुद घर फोन करके पूछते हैं उनक होमवक करना पड़ेगा और जो टीचर ठीक से अपना होमवक नहीं कर पाएंगे उन्हें कारवाई के लिए तैयार रहना पड़ेगा इस खबर में अभी के लिए इतना ही आप आगे की खबरों के लिए देखते रहिए देश्वा न्यूज सिर्फ खबर दिखाना देश्वा न्यूज का मकसद नहीं देश्वा न्यूज की कोशिश है कि समाज की सूरत बदलनी चाहिए देश्वा न्यूज पर वीडियो देखने के लिए लाइक करें सब्सक्राइब करें साथ ही बेल आइकन दबाना न भूले